नमस्कार दोस्तों, Caution Study के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। तो इसके पहले वाले क्लास में हम आपको एक से लेकर चालीस तक, दूसरे क्लास में चालीस से लेकर के अस्सी तक मैंने क्वेश्चन करवा चुके हैं। तो इस क्लास में हम इक्यासी से क्वेश्चन करवा रहे हैं, इक्यासी से एक सौ बीस तक क्वेश्चन करवाएंगे। टोटल चालीस क्वेश्चन आपको डेली करवाया जाएगा। तो जो भी बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और क्लासेज अगर आपको पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर करिएगा। आइए शुरू करते हैं, सीधे क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर इक्यासी कह रहा है, कंप्यूटर के मेमोरी में डाले गए कार्य को प्रदर्शित करता है। कंप्यूटर के मेमोरी में डाले गए कार्य को प्रदर्शित करता है। तो जैसा कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, आपको इसका आंसर बताना है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर सही हो जाएगा मॉनिटर। मॉनिटर यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। मॉनिटर हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है, गेम खेलना किस कि, किससे आसान होता है? गेम खेलना किससे आसान होता है? कीबोर्ड से, माउस से, जॉयस्टिक से, ये सभी से। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? गेम खेलना किससे आसान होता है? तो जो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा जॉयस्टिक से। जॉयस्टिक से गेम खे-, खेलना आसान होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तिरासी कह रहा है, सी टी आर एल शिफ्ट और एल्ट को किस कौन सी कुंजी कहते हैं? ये तीनों कुंजियाँ लिखी गई हैं, इन तीनों कुंजियों को कौन सी कुंजी कहते हैं? तो यहाँ पर आंसर हमारा क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा मॉडिफायर। मॉडिफायर यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है, अधिकांश प्रोडक्ट्स पर प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या कहते हैं? अधिकांश प्रोडक्ट्स पर प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं, इसका आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर चौरासी में? उन्हें हम क्या कहते हैं? तो बार कोड्स कहते हैं। बार कोड्स यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचासी देखिए, क्वेश्चन नंबर पचासी कह रहा है, ओ सी आर का पूर्ण रूप क्या है? ओ सी आर का पूर्ण रूप क्या है? तो जो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासी देखिए, क्वेश्चन नंबर छियासी कह रहा है, निम्न में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? इसमें आपको ये बताना है कि कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है। क्वेश्चन नंबर छियासी में आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर जो टच स्क्रीन है, touch screen out output device नहीं है और बाकी जितने हैं सब हमारे आउटपुट डिवाइस हैं। तो इसमें जो हमारा आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? टच स्क्रीन। टच स्क्रीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्तासी कह रहा है, व्यक्तिगत कंप्यूटर हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस है।
व्यक्तिगत कंप्यूटर हेतु सबसे साधारण स्टोरेज डिवाइस है, तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा फ्लॉपी डिस्क, फ्लॉपी डिस्क यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी कह रहा है मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को कैसे मापा जाता है? मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को कैसे मापा जाता है? क्वेश्चन नंबर अट्ठासी में आंसर क्या हो जाएगा? तो मॉनिटर के डिस्प्ले आकार को मापा जाता है डायगोनली से, डायगोनली के माध्यम से मापा जाता है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही है। क्वेश्चन नंबर नवासी देखिए, नवासी कह रहा है कंप्यूटर में प्रिंटेड डायलॉग पाने के लिए यूज किया जाने वाला इनपुट डिवाइस कौन सा है? कंप्यूटर के प्रिंटेड डायलॉग पाने के लिए यूज किया जाने वाला इनपुट डिवाइस कौन सा है? तो 89 में आंसर हो जाएगा स्कैनर। हम किसका प्रयोग करते हैं? तो स्कैनर का प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 देखिए, क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था, तो 90 में आंसर क्या हो जाएगा? तो 90 में जो आंसर हो जाएगा पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? तो डगलस एंजरवर्ट ने बनाया था। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे देखिए, क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है जब पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तब डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से स्टोर होता है। तो वो डॉक्यूमेंट कहाँ पर स्टोर होता है? सीपीयू में, रैम में, रोम में या सीडी रोम में? तो 91 में आंसर क्या हो जाएगा? जब पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तो डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से स्टोर करता है, तो 91 में आंसर क्या हो जाएगा? रैम। रैम यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बानवे देखिए, क्वेश्चन नंबर बानवे कह रहा है कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी क्या है? कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी क्या है? तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? मतलब इसका मतलब ये हुआ कि कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी कहाँ पाई जाती है? भीतरी भाग में, बाहरी भाग में, सहायक में, ये सभी। इसमें हमारा आंसर जो हो जाएगा कि कंप्यूटर में जो मुख्य मेमोरी होती है वो भीतरी भाग में पाई जाती है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तिरासी तिरानवे कह रहा है फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है? फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा 93 में? तो यहाँ पर तिरानवे में जो हमारा आंसर हो जाएगा एक्सटर्नल, एक्सटर्नल यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे देखिए, कह रहा है कि रैम किस प्रकार की मेमोरी है? रैम किस प्रकार की मेमोरी है? बाहरी मेमोरी, सहायक मेमोरी, भीतरी मेमोरी या मुख्य मेमोरी? तो जो रैम होती है, रैम मुख्य मेमोरी होती है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखिए, पंचानवे कह रहा है निम्न में से कौन रैम नहीं है?
इसमें आपको ये बताना है कि इनमें से कौन रैम नहीं है। तो जो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए है प्रेम, प्रेम यहाँ पर रैम नहीं होता है, बाकी जितने भी हैं सभी रैम हैं। अगला क्वेश्चन देखिए 96 में कह रहा है सेल फोनों को किस प्रकार से स्टोरेज डिवाइसों का उपयोग किया जाता है? सेल फोनों में किस प्रकार के स्टोरेज डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो 96 में आंसर क्या होगा, इसका आंसर आपको बताना है। 96 में आंसर क्या हो जाएगा? तो 96 में जो ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्तानवे कह रहा है कि इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार का स्टोरेज है? इंटरनल स्टोरेज किस प्रकार की स्टोरेज है? क्वेश्चन नंबर सत्तानवे में आंसर क्या हो जाएगा? तो जो इंटरनल स्टोरेज होता है वो प्राइमरी, प्राइमरी यहाँ पर स्टोरेज है, यहाँ पर प्राइमरी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आगे कह रहा है अट्ठानवे नंबर में कह रहा है किस मेमोरी में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? किस मेमोरी में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा रैम, रैम यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे कह रहा है कि सीडी को कॉम्पैक्ट डिस्क के अलावा अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? सीडी को कॉम्पैक्ट डिस्क के अलावा और किस नाम से जानते हैं? तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? निन्यानवे में आंसर क्या हो जाएगा? तो इसे हम ऑप्टिकल डिस्क के नाम से जानते हैं, तो उन्हें क्या कहते हैं? ऑप्टिकल डिस्क। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सौ कह रहा है कि सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है। सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है, तो कैसी डिवाइस है? सौ में कौन सा आंसर सही हो जाएगा? सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइस जो होती है वो मैग्नेटिक डिवाइस होती है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 101 कह रहा है सीडी से आप क्या समझते हैं? सीडी से आप क्या समझते हैं? तो सीडी से आप क्या समझते हैं? सीडी के द्वारा हम पढ़ और लिख दोनों सकते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर 102 कह रहा है निम्न में से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है? निम्न में से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है? क्वेश्चन नंबर 102 में आंसर कौन सा सही होगा, आपको इसका आंसर बताना है। तो जो यहाँ पर आंसर हो जाएगा डिजिटल, डिजिटल यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा, डिजिटल वर्जेटाइल डिस्क यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए 103 नंबर कह रहा है कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच का अंतर समझ सकती है? कौन सी डिवाइस है जो प्रोग्राम और डाटा के बीच के अंतर को समझ सकती है? तो 103 में आंसर क्या हो जाएगा? माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 104 देखिए, क्वेश्चन नंबर 104 कह रहा है डीवीडी का उदाहरण है।
डीवीडी का उदाहरण क्या है? डीवीडी का उदाहरण आपको बताना है। तो डीवीडी का उदाहरण क्या है? तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्टिकल डिस्क। ऑप्टिकल डिस्क यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 105 देखिए। क्वेश्चन नंबर 105 कह रहा है कि कंप्यूटर की प्रमुख मेमोरी को कहा जाता है। तो कंप्यूटर की प्रमुख मेमोरी को क्या कहा जाता है? जैसा कि यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें जो ये सभी ये सभी हमारे सही ऑप्शन हो जाएंगे। कंप्यूटर की प्रमुख मेमोरी को प्राइमरी मेमोरी, यांत्रिक मेमोरी या प्राथमिक मेमोरी सब कुछ कहते हैं। तो यहाँ पर तीनों सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 106 देखिए। क्वेश्चन नंबर 106 कह रहा है डिस्क को ट्रैकों और सेक्टरों में विभाजित करने के लिए, सॉरी, करने की प्रक्रिया क्या है? डिस्क को ट्रैकों और सेक्टरों में विभाजित करने की प्रक्रिया क्या है? तो 106 में आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटिंग यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 107 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सात, एक सौ सात नंबर कह रहा है कि निम्न में से क्या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? निम्न में से क्या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो 107 में आंसर क्या होगा? निम्न में से क्या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? तो इसमें जो आंसर हो जाएगा फ्लाफी, फ्लाफी यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 107 में जो आंसर नहीं, सॉरी दोस्तों, यहाँ पर जो होगा रैम, रैम यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से क्या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? तो रैम, रैम यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 108 देखिए, क्वेश्चन नंबर 108 कह रहा है फाइल सिस्टम अस्थायी रूप से संग्रहण में होता रहता है। फाइल सिस्टम अस्थायी रूप से संग्रहण में रहता है। तो 108 में आंसर क्या हो जाएगा? तो जो फाइल होता है उसे हम सेकेंडरी कहते हैं, सेकेंडरी यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 109 कह रहा है डीवीडी क्या है? डीवीडी क्या है? 109 में आंसर क्या हो जाएगा? तो जो, जो डीवीडी होता है उसे हम डिजिटल वीडियो डिस्क कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? तो डिजिटल वीडियो डिस्क, अर्थात ऑप्शन नंबर बी सही वहाँ पर हमारा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सही है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 110 कह रहा है कि सीपीयू के लिए सामान्य गणित परफॉर्म करता है। सीपीयू के लिए सामान्य गणित परफॉर्म करता है। तो 110 में आंसर क्या सही होगा? इसका आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा A L U, A L U यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 111 देखिए, क्वेश्चन नंबर 111 कह रहा है कि मदरबोर्ड के कंपोनेंट के बीच इंटर इंफॉर्मेशन किसके माध्यम से ट्रेवल करता है? मदरबोर्ड के कंपोनेंट्स के बीच इंफॉर्मेशन किसके माध्यम से ट्रेवल करता है? तो 111 में आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा बस, बस यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा, बी यू एस हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 112 कह रहा है कंप्यूटर का मुख्य पटल क्या कहलाता है?
कंप्यूटर का मुख्य पटल क्या कहलाता है? 112 में आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 112 में कह रहा है कंप्यूटर का मुख्य पटल क्या है? तो मदरबोर्ड। मदरबोर्ड यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 113 में कह रहा है कि पीसी का पूरा नाम क्या है? तो पीसी का पूरा नाम क्या है? तो उसे हम पर्सनल कंप्यूटर कहते हैं। पर्सनल कंप्यूटर यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 114 कह रहा है एक्सेसरीज जो है जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट्स में जुड़े होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? एक्सेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम में जुड़े रहते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो 114 में आंसर हो जाएगा पोर्ट। पोर्ट यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 115 कह रहा है कंप्यूटर में आईबीएम का पूरा नाम क्या है? तो कंप्यूटर में जो आईबीएम होता है उनका पूरा नाम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होता है। उन्हें क्या कहते हैं? तो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, अर्थात ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 116 कह रहा है विशेष प्रकार के संगीत उपकरणों को साउंड कार्डों में कौन सा पोर्ट जोड़ता है? विशेष प्रकार के संगीत उपकरणों को साउंड कार्डों में कौन सा पोर्ट जोड़ता है? तो 116 में कौन सा आंसर सही हो जाएगा? तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा मिनी। मिनी यहाँ पर, सॉरी दोस्तों, यहाँ पर मिडी, मिडी यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 117 कह रहा है संपूर्ण कंप्यूटर प्रणाली के लिए संप्रेरण नियंत्रण करता है। संपूर्ण कंप्यूटर प्रणाली के लिए संप्रेरण नियंत्रण करता है। क्वेश्चन नंबर 117 में आंसर क्या होगा? तो जो यहाँ पर 117 में आंसर हो रहा है मदरबोर्ड, मदरबोर्ड यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 118 कह रहा है डिस्क को पढ़ने के लिए प्रयोग में आने वाला हार्डवेयर कौन सा होता है? डिस्क ड्राइव को, डिस्क को पढ़ने के लिए प्रयोग में आने वाला हार्डवेयर कौन सा होता है? तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा डिस्क ड्राइव। डिस्क ड्राइव यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट वाले थिन प्लेट या बोर्ड को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 119 में इसका आंसर क्या होगा? इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट वाले थिन प्लेट या बोर्ड को कहा जाता है। तो यहाँ पर आंसर 119 में क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा सर्किट डिस्क। सर्किट डिस्क यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 120 बताइए, एक्सपेंशन कार्ड किसमें इंसर्ट किए जाते हैं? एक्सपेंशन कार्ड किसमें इंटर इंसर्ट किए जाते हैं? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? एक्सपेंशन कार्ड किसमें इंसर्ट किए जाते हैं? तो 120 में हमारा कौन सा आंसर सही होगा?
तो इसमें जो हमारा सही आंसर हो जाएगा स्लाट, स्लाट यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा। एक्सपेंशन कार्ड किसमें इंसर्ट किए जाते हैं? तो सी में यहाँ पर स्लाट हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपके लिए टोटल चालीस क्वेश्चन लेकर के आए थे और ये चालीसों क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो भी बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ये क्लासेज आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिएगा। तो इसी के साथ हम ये क्लास यहीं पर एंड करते हैं, समाप्त करते हैं। अगले सेशन में कल पुनः इसी टाइम मिलेंगे। नमस्कार।